नमस्कार, मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो हमारे डिस्कशन का जो टॉपिक है वो क्या है, मैं कक्षा 11वीं के लिए भौतिकी विषय के लिए अभी ये कक्षा चालू कर रहा हूँ। भौतिकी यानी कि फिजिक्स, ठीक है। और यहाँ पर कक्षा 11वीं से जो है जो चालू हो रही हैं चीज़ें, तो स्टेप बाय स्टेप मैं ये कोशिश करूँगा कि मैं आपको हर एक काम की चीज़ पूरे डिटेल में बताता रहूँ। और मुझे आपसे ये उम्मीद रहेगी कि आप पूरे साल मेरे साथ लगातार जुड़े रहेंगे। जो जो चीज़ें मैं सिखा रहा हूँ उन चीज़ों को दूसरे दिन के लिए पोस्टपोन करने की बजाय उसी दिन सीखेंगे, अपना टाइम पर होमवर्क करेंगे और मेरे साथ साथ चलते रहेंगे। इसके अलावा आप एप्लीकेशंस के थ्रू अपने क्वेश्चंस, अपने डाउट्स हमको भेज सकते हैं, जिनका जवाब, जिनका आंसर हम यहाँ से आपको भेजेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और आज हमारी जो आज के डिस्कशन है, यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं बेसिक मैथमेटिकल एप्लीकेशन, ठीक है। तो बुनियादी गणितीय सूत्रों के लिए, बुनियादी गणितीय टूल्स के लिए जो है आज हमारी ये बात होने वाली है। अब आपका पहला प्रश्न होना चाहिए कि ये कौन सा अध्याय है, तो मैं आपसे कहूँगा कि आप इसे लिख के रखिए, ये है अध्याय शून्य। यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपकी किताब में नहीं है और बहुत सारी किताबों में नहीं होती। फिर अगला प्रश्न है कि अगर ये चीज़ें किताबों में नहीं है तो हम ये क्यों पढ़ रहे हैं? तो मैं आपको ये बताऊंगा कि ये चीज़ें किताबें हैं, किताब में हैं, लेकिन पूरे के पूरे कोर्स के दौरान ये अलग-अलग हिस्सों में बटा हुआ है, ठीक है। जब भी जिस चीज़ की ज़रूरत होती है उस समय उन चीज़ों को पढ़ाया गया है। लेकिन अब क्योंकि हम लोग Abhipsa के प्लेटफॉर्म के थ्रू एक सिस्टमेटिक पढ़ाई की ओर बढ़ रहे हैं, तो मेरा ये कहना है कि आप हर एक चीज़ को यहाँ पर भी सीखें और जब इनको उपयोग करना होगा उस समय मैं आपको दोबारा याद, ये याद दिलाऊंगा कि हम लोगों ने ये चीज़ें पढ़ी थी। लेकिन तब तक सबसे पहले इन चीज़ों के बारे में सीखकर हम अपना फंडामेंटल, अपनी बेसिक्स को क्लियर करते हैं, क्योंकि एक बार अगर बेसिक्स आपका क्लियर हो जाता है तो फिर जब किसी अध्याय के दौरान, किसी प्रमेय या व्यंजक के दौरान कोई मैथमेटिकल, कोई गणितीय ऑपरेशन आ जाता है, तो उस समय अगर आपको ये चीज़ें पहले से पता होंगी तो उनका उपयोग करके डायरेक्ट जो है चीज़ों को समझना ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो मेरा कहना यह है कि आप इसी तरीके से इन सारी चीज़ों को सीखें जिस तरीके से मैं आपको सिखा रहा हूँ, और सीखते सीखते जब हमारा एक बेसिक क्लियर हो जाएगा फिर हम अपने चैप्टर्स की ओर बढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और आज हम सबसे पहले देखते हैं कि त्रिकोणमितीय अनुपात क्या होता है। तो त्रिकोणमितीय अनुपात के लिए सब पह-, सबसे पहले हमारी ज़रूरत है एक समकोण त्रिभुज की। ठीक है, समकोण त्रिभुज में क्या-क्या होता है? तो समकोण त्रिभुज में होता है, पहली बात ये तीन भुजाओं वाली आकृति है तो त्रिभुज है, और इन त्रि-, इन तीन भुजाओं वाली आकृति में से कोई एक जो हमारी, हमारा अंग, कोण होगा ये 90 अंश का होगा। 90 अंश के अलावा यहाँ और यहाँ अलग-अलग अंश हो सकते हैं। फिर दूसरी चीज़ है कि हमको इसके अवयव या हमको इसके अंगों को जानना है। तो सबसे जो बड़ी वाली भुजा होती है जो 90 अंश की अपोजिट होती है, उस चीज को हम बोलते हैं कर्ण। ठीक है, उसके बाद में हम लोगों ने जिस कोण के लिए, जैसे यहाँ पर हमारा कोण थीटा यहाँ है, तो जिस कोण के लिए हमको त्रिकोणमितीय अनुपातों का मान ज्ञात करना है उस कोण के, देखिए जैसे मैं यहाँ इमेजिन कर सकता हूँ कि यहाँ एक मगरमच्छ है जिसका मुंह इस तरीके से खुला हुआ है, तो ये वाला जो कोण है ये हमारा थीटा है, और इसके ऑपोजिट साइड में जो भी भुजा आती है ये हमारा लंब हो जाती है। ठीक है, तो अगर मैंने आपको इस तरीके से एक, इस तरीके से एक समकोण त्रिभुज दे दिया जिसमें यहाँ 90 अंश है, और अगर ये वाला कोण थीटा है तो इसके ऑपोजिट साइड में, इसके उल्टे साइड में ये हमारा लंब हो जाएगा। याद रखिएगा कि हमको मतलब थीटा से है, उसके कोण से है, और उसके हिसाब से ही हम अपना लंब डिसाइड करते हैं। लंब के अलावा जबड़ों से जो जुड़ा हुआ साइड है ये है आधार। ठीक है, तो यहाँ पर भी हमारा आधार ये है। अब हम यहाँ क्या देख रहे हैं, ये है पंडित, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। ये लोग, ये तो आप लोगों ने पहले भी कक्षा नौवीं में दसवीं में ये चीज़ें याद करी होंगी। अब इससे जो है हम क्या निकालते हैं, सबसे पहले आता है हमारा साइन थीटा, साइन थीटा, और साइन थीटा के लिए हम ये वाला लेते हैं पी बाई एच, मतलब ये क्या हो गया, यहाँ पर पी क्या है परपेंडिकुलर, और परपेंडिकुलर मतलब लंब, तो यहाँ पर लंब बटा कर्ण हो जाएगा।
उसी तरीके से कॉस थीटा क्या होता है, तो कॉस थीटा के लिए हम लोगों ने ये वाला लिया B by H. B by H को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मतलब हिंदी में बोलते हैं, ये हो गया आधार बटा कर्ण। और इसी तरीके से tan theta के लिए, tan theta के लिए सबसे लास्ट वाला पी बाई बी, और ये हो जाएगा लंब बटा आधार। तो ये तो हम लोगों ने एक बेसिक चीज समझ ली हम लोगों ने एंगल थीटा। अब देखिए एक और खास बात है यहाँ पर कि ये तो 90 अंश है, अगर मान लीजिए मैंने इसको 30 ले लिया, किसको 30 ले लिया, हमारे थीटा को 30 ले लिया यहाँ पर 30 डिग्री, तो ये वाला जो है कितना हो जाएगा। देखिए त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है, 180 होता है। तो angle A plus angle B plus angle C बराबर 180, ठीक है। अब यहाँ पर हम ले लेते हैं ए, बी और सी, तो सी तो हो गया 90 और ए का मान हम लोगों ने क्या लिया है, न, बी का मान हम लोगों ने लिया है 30। तो अब क्या होगा, एंगल ए का मान हो जाएगा, एंगल ए बराबर पहले सी का मान क्या है, सी का मान 90 है, इसको इधर भेजने से यहाँ पर हो जाएगा 90, 90 डिग्री, ठीक है। और अब अगर हमें ए निकालना है तो हम क्या करेंगे, नब्बे बटा बीस, नब्बे माइनस बीस, या अगर हमको बी निकालना है तो नब्बे माइनस ए। इन दोनों कोणों के बीच में जो संबंध है कि ये अगर थीटा है तो ये क्या हो जाएगा, नब्बे माइनस थीटा। इन दोनों कोणों के इस संबंध को क्या कहते हैं, मैं पहले आपसे सवाल पूछ रहा हूं और आपको स-, यहाँ नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है, इनको पूरक कोण कहते हैं या समपूरक कोण कहते हैं। मैंने आपसे क्या सवाल पूछा, थीटा और 90 माइनस थीटा, मतलब ऐसे दो कोण जिनका योग 90 हो, इन दोनों कोणों को क्या कहते हैं। आपका ऑप्शन ए है पूरक कोण या ऑप्शन बी है समपूरक कोण। तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, इसका उत्तर आपको मिल जाएगा। चलिए अब चलते हैं हम लोग यहाँ। तो साइन का जो है हम लोगों ने अभी अभी देखा था क्या, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पी बाई एच, यहाँ पर पी बाई एच, पी क्या है लंब है, एच क्या है कर्ण है।
ये P को परपेंडिकुलर कहते हैं और H को बोलते हैं हाइपोटेनस, ठीक है। यहाँ पर हो गया B by H और यहाँ पर हो गया P by B। अब यहाँ पर तीन नए कोण हैं और इन तीन नए कोणों के बारे में देखिए आपको समझ में आएगा। अब ऊपर से नीचे देखने की बजाय नीचे से ऊपर देखेंगे तो हमको यहाँ पर दिखेगा h by P, यहाँ पर देखिए h by P और ये हो गया कॉसेक। तो अब हम बोल सकते हैं कि साइन थीटा बराबर एक बटा कॉसेक थीटा, ठीक है। इसी तरीके से कॉस थीटा बराबर एक बटा सेक थीटा और tan theta बराबर एक बटा कॉट थीटा। यहां से हमको ये संबंध समझ में आता है। चलिए अब देखते हैं एक विशेष कोण, ठीक है। तो अब यहां पर देखिए ये एक समकोण त्रिभुज है जहां पर जहां पर ये वाला कोण हमारे लिए 90 है, ये वाला। अब देखिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो कर्ण का वर्ग बराबर कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग। और इस चीज को सीखने के बाद हम लोगों ने सबसे पहले जो रिलेशनशिप चेक किया था, यहाँ पर आता है कर्ण पाँच, यहाँ पर आता है आधार चार और यहाँ पर आता है तीन। इनका वर्ग निकालेंगे तो हमको सही उत्तर मिल जाता है, ठीक है। लेकिन अभी तक किसी ने ये बात नहीं की कि ये कोण कितना होता है। तो यहाँ देखिए कि यहाँ पर छोटी और छोटी वाली जो भुजा है उसके सामने यहाँ पर सैंतीस डिग्री है और ये वाला तो क्यों क्या है कि यहाँ पर थीटा है और यहाँ पर है 90 माइनस थीटा, ठीक है। और यहाँ अगर हम देखेंगे तो हमको यहाँ पर मिलेगा तिरपन डिग्री, ठीक। अब चलिए हम जो है यहाँ पहले थीटा के लिए बात करते हैं, मतलब अभी हम लोग थीटा का मान क्या ले रहे हैं, सैंतीस डिग्री, ठीक है। अब इसके लिए हम निकालते हैं साइन, कॉस, टेन, ये सारे मान निकालेंगे। चलिए तो देखते हैं साइन थीटा लंब बटा कर्ण, लंब क्या है तो यहाँ देखेंगे सैंतीस के आगे वाली भुजा लंब, यहाँ हमारा लंब हो गया तीन, आधार हो गया चार और कर्ण हो गया पाँच। तो ये मान हम डालते जाएंगे। लंब बटा कर्ण मतलब तीन बटा पाँच, कॉस थीटा आधार बटा कर्ण मतलब चार बटा पाँच, ठीक है। यहाँ लंब बटा आधार मतलब तीन बटा चार। उसी तरीके से यहाँ देखते हैं कर्ण बटा लंब मतलब पाँच बटा तीन, आधार बटा कर्ण बटा आधार मतलब चार बटा नहीं पाँच बटा चार, ठीक है, पाँच बटा चार, और कॉट तो ये हो जाएगा आधार बटा लंब बटा चार बटा तीन। ये देखिए, ये हमको सारे मान मिल गए, ठीक है, और इन मानों को हम कभी ना कभी उपयोग में जरूर लाएंगे। मैंने आपको यहाँ पर विशेष स्थिति बताई थी कि अगर हम लोगों ने थीटा का मान 37 डिग्री या 37 डिग्री लिया है तब, अब मैं आपसे ये चाहूँगा कि आप थीटा का मान तिरपन डिग्री लेकर भी, थीटा का मान ये सैंतीस के लिए है, अब मैं चाहूँगा कि आप थीटा का मान तिरपन डिग्री लेकर भी इन कोणों के लिए sine cos theta tan theta इन सारे मानक त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान निकालिए, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी जो है आपको निकालना है, ये है सैंतीस डिग्री के लिए, आपको और क्या निकालना है, तिरपन डिग्री के लिए। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अगली चीज़ ये है कि यहाँ पर कुछ त्रिकोणमितीय सूत्र हैं जिनको हम हमेशा उपयोग करते हैं। यहाँ देखिए साइन थीटा क्या होता है, तो साइन थीटा होता है लंब बटा कर्ण और कॉस थीटा होता है आधार बटा कर्ण, ठीक है। अब यहाँ पर जो चीज़ें कटती हैं हम उन चीज़ों को कटाएंगे तो ये कर्ण और ये कर्ण चले गए और हमारे पास बचा लंब बटा आधार, और ये किसके बराबर होता है, टेन थीटा के। तो इस तरीके से हम ये बोल सकते हैं sine theta cos theta tan theta, इनका जो ये जो संबंध था इसके बारे में हम पहले से चर्चा कर ही चुके हैं, ठीक है। अब यहाँ क्या हो रहा है देखिए, यहाँ पर हम लोगों ने तिर्यक गुणा कर दिया, इनको गुणा कर दिया और उसी तरफ रहने दिया। तो यहाँ पर हो गया एक बराबर साइन थीटा कॉसेक थीटा और एक बराबर कॉस थीटा सेक थीटा, एक बराबर टेन थीटा कॉट थीटा। तो इस प्रकार ये चीज़ें हमारे दिमाग में बैठी हुई होनी चाहिए ताकि हम जब गणित बनाने लगे, जब आ, किसी व्यंजक को लेके या किसी न्यूमेरिकल क्वेश्चन को लेके जो है बात करें, तब ये चीज़ें हमारे रास्ते में बाधक ना बने। चलिए आगे देखेंगे तो हमारी अगली बात है कि यहाँ पर कुछ स्टैंडर्ड अनुपात दिए हुए हैं और इन अनुपातों के लिए हमको अलग-अलग मान निकालने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं क्या हमारी जो पहली देखने वाली चीज़ है वो ये है। देखिए sine theta cos theta tan theta और इन सारी चीज़ों का मान हम लोगों ने अभी अभी तीन बटा चार, तीन बटा पाँच, चार बटा पाँच, तीन बटा चार, ये सारे मान हम लोगों ने किसके लिए निकाले थे भाई? वो समकोण त्रिभुज जहाँ पर यहाँ था क्या, यहाँ पर सैंतीस अंश था, ये तीन था, ये चार था और ये पाँच था, इसके लिए निकाले थे। उसी तरीके से अगर तिरपन के लिए निकालें, मतलब अगर हम जो है इस कोण के लिए निकालें जहाँ पर ये तिरपन डिग्री है, तो यहाँ पर अभी भी चार है, यहाँ पर तीन है, यहाँ पर पाँच है, और इस प्रकार हम इसके लिए भी निकाल सकते हैं। इसके अलावा ये सब कुछ मानक वैल्यूज़ हैं जिनको हम अलग-अलग टाइम में अलग-अलग जगहों पर उपयोग करते ही हैं, इसलिए इनको हमको याद करना है। अब रट्टा मारने की जो टेक्निक है वो तो अच्छी बात नहीं है, इसलिए हमको क्या करना है आप देखिए। सबसे पहले हम लिखेंगे साइन थीटा, इसके नीचे लिखेंगे कॉस थीटा, इसके नीचे लिखेंगे टैन थीटा। ठीक है, इन तीनों का मान निकाल लेने से हमको बाकी के तीनों का मान पता चल जाएगा। अब हमारे जो मानक कोण हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो हमारे मानक कोण है, पहला है शून्य, उसके बाद में है तीस, उसके बाद में है पैंतालीस, उसके बाद में है साठ और अंत में है नब्बे। ठीक है, हम यहाँ पर कोणों की बात करेंगे। चलिए, यहाँ कुछ थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है तो इन चीज़ों को कोणों के मान लिखने के बाद में यहाँ साइन थीटा आ जाता है, यहाँ कॉस थीटा आ जाता है और यहाँ ले लेते हैं टैन थीटा। ठीक है, साइन की वैल्यू न्यूनतम होती है शून्य पर, यहाँ होगा शून्य, यहाँ होगा एक बटा दो, यहाँ एक बटा वर्गमूल दो, यहाँ वर्गमूल तीन बटा दो और यहाँ होगा एक। तो ये ही याद रखना है कि साइन की वैल्यू कैसे चेंज होती है, ये नब्बे में सबसे ज़्यादा और शून्य में सबसे कम होती है। ठीक है, अब दूसरी चीज़ देखनी है हमको कि ये थोड़ा-थोड़ा करके बढ़ रही है। अब ये जो एक है हम इसको पीछे से लिखना चालू करेंगे तो ये एक चला जाएगा कॉस में यहाँ, ये रूट तीन बटा दो ये जो है यहाँ आ जाएगा, एक बटा वर्गमूल दो यहाँ यहीं रहेगा, एक बटा दो यहाँ आ जाएगा और यहाँ आ जाएगा शून्य। ठीक है, अब अगली चीज़ क्या करनी है हमको कि हमको पता है क्या कि साइन थीटा बटा कॉस थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा। तो अगर हम ये ये संख्या और ये संख्या को यहाँ भाग दे दें तो हमको टेन की वैल्यू मिल जाएगी। शून्य बटा एक मतलब शून्य, किसी भी संख्या को शून्य से भाग दो, नहीं शून्य को किसी भी संख्या से भाग दो उत्तर शून्य ही आएगा। ठीक है, यहाँ देखिए दोनों हर खत्म हो जाएंगे तो एक बटा वर्गमूल तीन यहाँ बचेगा। उसी तरीके से ये पूरा पूरा कट जाएगा और यहाँ हमको मिलेगी संख्या एक। यहाँ देखिए तो यहाँ वर्गमूल देखिए ये दो और ये दो गया, हम क्या देख रहे हैं कि ये दो और ये दो दोनों गया, तो यहाँ ऊपर बचा रूट थ्री। अब यहाँ एक बटा शून्य, तो कोई सी भी संख्या को, कोई सी भी संख्या को शून्य से भाग देने पर उत्तर हमेशा अनंत या असल में बोला जाए तो अनडिफाइंड आता है। ठीक है, अनडिफाइंड के लिए ये सिंबल यूज कर रहे हैं हम लोग, तो ये आ जाएगा ऐसा। तो मुझे लगता है कि ये जो वैल्यू है, अब अगर आपको पूछेगा कोई कि कॉसेक, कॉसेक की वैल्यू निकालो तो हम क्या करेंगे, कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा बराबर एक बटा साइन थीटा। अब मैंने आपसे पूछा कॉसेक साठ अंश, तो हम देखते हैं साइन में साठ, साठ अंश का मान क्या है, रूट तीन बटा दो, तो कॉसेक साइन साठ अंश हो जाएगा दो बटा वर्गमूल तीन। इस तरीके से हम सेक और कॉट के लिए भी मान निकाल सकते हैं। और इसके अलावा इस टेबल में देखिए शून्य, एक बटा दो, एक बटा वर्गमूल दो, वर्गमूल तीन बटा दो, एक, और ये दोनों सैंतीस और तिरपन अंश, इनकी ज़रूरत जो है कभी-कभी ऐसे पड़ती है कि कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आपसे, कुछ आंकिक प्रश्न आपसे पूछ लिए जाएंगे जहां पर इनके मान नहीं दिए जाएंगे, लेकिन आपसे उम्मीद की जाती है कि आप जानें, इसलिए आपको ये भी जानना चाहिए। तो ये टेबल आप ध्यान में रखिए, इसको कॉपी में उतार लीजिए और अच्छे तरीके से इन मानों को, कौन-कौन से मान हैं तो ये, ये आपको याद रखना है ताकि आप बाकी चीज़ें निकाल सकें, और इसके साथ-साथ ये दोनों आप याद कर लें तो इससे आपको बहुत फायदा होगा। तो अब आगे बढ़ते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ। यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज, कुछ ऐसे हमारे पास में क्या है कि बने बुनाए रिलेशनशिप है जिनका उपयोग जो है हम बहुत सारी जगहों में करते हैं और उसका हमको बहुत फ़ायदा भी होता है। जब हम इससे जुड़े हुए कुछ व्यंजक या कुछ समीकरण सॉल्व करने लगेंगे तब हमको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अभी फ़िलहाल के लिए आपको ये चीज़ें याद होनी चाहिए। क्या पहला है साइन वर्ग थीटा धन कॉस वर्ग थीटा बराबर एक, अब इसी चीज़ को पलट के क्या किया कि यहाँ पर धन का चिन्ह है तो साइन को रहने दिया, कॉस इधर आ गया तो एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा हो गया। इसी तरीके से कॉस को इधर रहने दिया और साइन इधर खींच लिया तो कॉसेक स्क्वायर थीटा एक माइनस साइन वर्ग थीटा, ठीक है। उसी तरीके से सेक वर्ग थीटा ऋण टेन वर्ग थीटा बराबर एक, और इससे जो है हम लोगों ने क्या किया, ये माइनस टेन वर्ग थीटा है उसको इधर ले लिया तो प्लस टेन वर्ग थीटा हो गया। उसी तरीके से टेन वर्ग थीटा तो सेक वर्ग थीटा माइनस वन हो गया। तो ये सारी चीज़ें जो है वो कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टर्म्स है जो इसको, इसको तो मुंह जुबानी आपको याद होना चाहिए, क्योंकि ये हमको आने वाले समय में बहुत सारी मुसीबतों से बचाने वाले हैं। चलिए चलते हैं अब यहाँ पर यौगिक कोण, और यौगिक कोण का मतलब क्या होता है? यौगिक का मतलब कहीं ना कहीं हम ऐड कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, ठीक है। तो अब मैंने आप लोगों से पूछा कि साइन पंद्रह अंश का कोण बताइए, क्या आपको पता है? दूसरा प्रश्न, साइन पचहत्तर अंश को बताइए, ठीक है। तो अब ऐसी सिचुएशन में यहाँ साइन की बजाय कॉस भी आ सकता है, टेन भी आ सकता है, कोई भी चीज़ आ सकती है, लेकिन इस तरीके के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। अगर ऐसी स्थिति है तो क्या आपके टेबल में मैंने आपको ये मान बताए हैं? यहाँ देखिए, क्या आपको यहाँ पर कहीं पर पचहत्तर अंश या पंद्रह अंश नज़र आ रहा है? नहीं। तो जब हमको सिर्फ इतनी ही वैल्यूज़ पता है और अगर उस तरीके के सवाल पूछें तो क्या आप, अ, प्र-, मतलब प्रश्नकर्ता को ये बोलेंगे कि हमसे तो, हमको तो पता ही नहीं है? भाई उन्होंने पूछा है, आपको ये जानना चाहिए। ऐसी स्थिति में हम क्या करने वाले हैं, यहाँ देखिए। तो अब यहाँ पर क्या है कि अगर मैं ये लिख दूं, देखिए अगर मैं ये लिख दूं कि साइन पंद्रह अंश बराबर साइन पैंतालीस ऋण तीस, अब बताइए तो साइन पैंतालीस का मान मुझे पता है और साइन तीस का मान भी मुझे पता है, तो साइन पैंतालीस ऋण तीस, इससे तो जो है वो मान निकल सकता है। उसके बाद में हम क्या करेंगे कि यहाँ देखिए साइन ए माइनस बी के लिए साइन ए कॉस बी, पहले साइन आएगा, पहले वाले का साइन और कॉस उसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा दूसरे वाले का, फिर यहाँ माइनस साइन आता है और कॉस ए साइन बी। तो ये चीज़ें अगर आप याद करते हैं कि sine A cos B plus cos A sine B, और यहाँ पर अगर मैंने, अ, वहाँ पर वैल्यू डालने की कोशिश की तो यहाँ से मैं क्या निकालूंगा, साइन पैंतालीस कॉस तीस साइन पैंतालीस कॉस तीस ऋण कॉस पैंतालीस साइन तीस, और यहाँ मैं अपनी पिछली टेबल से मान उठा के डाल दूं तो मुझे बड़ी आसानी से मेरे मान मिल जाएंगे। तो इस तरीके से साइन पंद्रह का मान मैं निकाल सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर उसके अलावा देखिए यहाँ पर कॉस ए प्लस बी है, तो कॉस की खासियत क्या है, यहाँ पर देखिए साइन और कॉस ये दोनों का जो है एक साथ टर्म्स आ रहे थे, लेकिन यहाँ पर अब देखिए ए प्लस बी में कॉस ए और कॉस बी पहले आ रहे हैं, minus sine A sine B. अब देखिए यहाँ पर प्लस है और यहाँ बीच में माइनस आ रहा है, आप समझ रहे होंगे, ठीक है। उसी तरीके से कॉस ए माइनस बी में क्या हो रहा है, कॉस ए कॉस बी आ रहा है plus sine A sine B. तो यहाँ क्या होता है देखिए यहाँ पर प्लस साइन थे साइन में, तो प्लस और माइनस है तो यहाँ पर भी प्लस और माइनस नजर आ रहा है। यहाँ धन यहाँ ऋण है तो यहाँ पर भी धन, यहाँ पर भी धन और यहाँ पर भी ऋण है। लेकिन हम कॉस में क्या देख रहे हैं, कॉस में ये देख रहे हैं कि यहाँ धन है लेकिन यहाँ ऋण है, और यहाँ ऋण है तो यहाँ पर धन हो गया। कॉस में क्या हो जाता है, उल्टा हो जाता है। टेन की कहानी कुछ अलग है, टेन की कहानी ए प्लस बी में तो टेन ए टेन बी, एक minus tan A tan B. तो इस तरीके से इसके अलावा भी हमारे पास में कुछ सूत्र हैं, जैसे टेन ए माइनस बी। तो यहाँ देखिए पहले जो है हम क्या देख रहे थे, tan A plus tan B और one minus tan A tan B था, और यहाँ क्या था, टेन ए प्लस बी में क्या था, tan A plus tan B और यहाँ था one minus tan A tan B, ठीक है। और यहाँ जब ऋण, ऋण यहाँ पर आ गया ऋण, तो यहाँ पर भी आ गया ऋण, और नीचे वाला जो है धन हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से जो है अब यहाँ पर क्या किया हम लोगों ने, यहाँ देखिए साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी इन दोनों को मिला दिया, जब इन दोनों का गुणा कर दिया तो आप लोगों ने पीछे क्या देखा है, sine A cos B plus cos A sine B और यहाँ sine A cos B minus cos A sine B. अब इन दोनों का गुणा कर दिया तो फिर ए का वर्ग धन बी का वर्ग वाला फार्मूला लगाया और हमको क्या मिला, साइन का वर्ग ए माइनस साइन का वर्ग बी। तो अब ज़्यादातर स-, मतलब स्थितियों में आप क्या देखेंगे कि ये दिया हुआ है हमको वहाँ तक पहुँचना है, या फिर वो दिया हुआ है और हमको यहाँ तक पहुँचना है। तो कहीं ना कहीं जब आप त्रिकोणमितीय सूत्रों के साथ में जूझते हुए नजर आएंगे और कहीं आपको ये जाकर लगेगा कि नहीं त्रिकोणमिति मेरे से नहीं बनता या इसके सवाल बहुत कठिन होते हैं, तो उसका कारण ये है कि ये जो महत्वपूर्ण सूत्र आपके पास में है। अब देखिए कोई अगर आपको बोल देता है कि sine two theta, sine two theta ठीक है, साइन टू थीटा, इसका इसका मान हम बहुत जगह उपयोग करते हैं, तो ये हो जाएगा two sine theta cos theta. ये जो है इसका स्टैंडर्ड फार्मूला है। आप यहाँ आगे देखेंगे, ठीक है, देखिए sine two theta, sine two theta, two sine theta cos theta. तो इस प्रकार जो है क्या होने वाला है कि इन समीकरणों का उपयोग हम गणित में करते रहेंगे। तो ये पंद्रह के पंद्रह समीकरण आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अब यहाँ पर मैंने मान लिया जाए आप लोगों से साइन टू थीटा का जो है मान क्यों पूछा है, तो मैंने आपको आ, मैंने आपको साइन 150 पूछा, तो ये हो जाएगा साइन 150 दो गुणा पचहत्तर, और उसके बाद में अगर आप 75 का मान निकाल सकते हैं तो 150 का भी मान निकाल पाएंगे। तो इस तरीके से हमारे ग्राफ में शून्य डिग्री से लेके 45, 90, 105, 120, ये मतलब ये कुल मिला के 360 डिग्रियों के मान निकालने के लिए हमारे पास में ये फॉर्मूला काम के हैं। इसलिए इन फार्मूलाज को 15 मैंने दिया है, 15 सूत्र ऐसे हैं जो आपको मुँह जुबानी याद हो, ताकि जब हमको उपयोग करना हो तो हम इनका उपयोग कर सकें। तो मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आप ये सारी चीज़ें सीख जाएंगे और इनको जो है याद करें, ताकि जो है हम प्रैक्टिस करते रहें और चीज़ों का उपयोग करते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ग्राफ के इस हिस्से में हमको क्या समझना है, ये हमारे लिए महत्वपूर्ण बात है, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो अब आप देखिए कि मैंने यहाँ से कोण मापना चालू किया और ये वाला कोण है थीटा बराबर मान लेते हैं 30 अंश, ठीक है। जब मैंने आपसे कहा कि आ, आप मापिए 110 अंश, तो आप क्या कर रहे हैं, 110 अंश के लिए यहाँ से ऐसे कोण मापेंगे, ठीक है। इस बार देखिए कोण का मान बदल गया है और फिर भी हम कहाँ से नापते हैं, तो हमारी जो सबसे पहली जो समझ होनी चाहिए वो क्या होनी होनी चाहिए कि हम कोण जो है थीटा बराबर 110 डिग्री, हम कोण कहाँ से नापते हैं, एक्स अक्ष से। एक्स अक्ष से ही हमारा कोण नापना चालू होता है। अगर मैंने आपसे पूछ लिया कि थीटा बराबर दो सौ पचासी, तो थीटा बराबर दो सौ पचासी भी आप यहाँ से नापेंगे और यहाँ तक आके ये आपका दो सौ पचासी अंश होगा। या फिर हम यहाँ से अगर नापेंगे तो फिर ये हो जाएगा क्या, ये वाला मान लेते हैं इसका नाम अल्फा रख दिया, तो अल्फा बराबर हो जाएगा 360 में से 285 को अगर हम घटा दें दो सौ पचासी को अगर हम घटा दें तो जो अंश आएगा वो एक अल्फा की वैल्यू होगी। लेकिन क्योंकि हम नीचे नाप रहे हैं, नहीं ये वाली दिशा क्या है, क्लॉकवाइज दिशा है, और ये वाली उसकी अपोजिट दिशा, ये क्लॉकवाइज है, ये एंटी क्लॉकवाइज है, तो ये वाली दिशा ऋणात्मक होगी और ये वाली दिशा धनात्मक होगी। ठीक है, तो ये दो चीज़ें तो समझ में आई। अब इसका उपयोग कहाँ करना है, तो इसका उपयोग कुछ इस तरीके से होगा, चलिए देखते हैं। ठीक है, अब हम लोगों ने क्या किया है, हम लोगों ने ये ले लिया ग्राफ और यहाँ हम कुछ चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, सबसे पहली बात यह है कि हम लोगों ने पूरे प्लेन को चार हिस्सों में बांटा है। ये हो गया फर्स्ट क्वाड्रेंट, पहला चतुर्थांश, ये हो गया दूसरा चतुर्थांश, ये हो गया तीसरा चतुर्थांश और ये हो गया चौथा चतुर्थांश। ऐसे चार चतुर्थांश हम लोगों ने बांट लिए। अब मैंने आपसे कहा कि आप बताइए साइन, साइन 60 अंश ये किस चतुर्थांश में पड़ रहा है? तो भाई शून्य से लेके यहाँ पर शून्य डिग्री से लेके नब्बे अंश तक के सारे कोण कहाँ तक पड़ेंगे? पहले चतुर्थांश में। यहाँ देखेंगे तो ये हो जाएगा नब्बे से लेके 180 अंश तक के सारे कोण कहाँ रहेंगे? दूसरे चतुर्थांश में। ये है हमारा 180 अंश। अब यहाँ से 180 से 270, ठीक है, तो 180 से लेके 270 अंश तक के सारे कोण कहाँ रहेंगे? तीसरे चतुर्थांश में। और 270 से 360 अंश तक के सारे कोण हमारे चौथे चतुर्थांश में होंगे। मैंने आप लोगों से जो क्वेश्चन जो पूछा था वो था साइन 60 अंश को दिखाइए। ठीक है, तो साइन 60 अंश को निकालने के लिए हमारे पास में क्या-क्या तरीके हैं ये देखते हैं। हम लोगों ने ये एक लाइन खींची और ये हो गया हमारा 60 अंश। हम लोगों ने कोई भी एक बिंदु लिया और इस बिंदु से यहाँ पर लंब खींचा। कैसा लंब? जो समकोण बनाता है। ठीक है, अब देखिए ये हमारा कोण, ये हमारा त्रिभुज, कैसा त्रिभुज? समकोण त्रिभुज। और कोण के, हाँ, कोण की दूसरी ओर क्या होता है? तो कोण की दूसरी ओर होता है लंब, और कोण के जबड़े के साथ में जुड़ा हुआ जो भाग होता है ये होता है हमारा आधार, और सबसे बड़ी जो भुजा है वो है हमारा कर्ण। ठीक है, साइन 60 का जो है मान निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर लंब बटा कर्ण करेंगे। अगर हम लोगों ने ये तय कर लिया कि इसका नाम शून्य, इसका नाम ए और इसका नाम बी है, तो आप देखिएगा कि साइन साठ अंश बराबर ए बी बटा बी ओ, ये हम लोगों ने निकाला। ठीक है, अब मैं जो आप लोगों से संबद्ध कोणों की बात, बात करना चाहता हूं वो किस तरीके से होगा ये देखिए। तो संबद्ध कोण का मतलब अगर मैंने साइन, साइन साठ अंश को लिखना चाहा कि ये है साइन नब्बे ऋण तीस, मैंने क्या कहा कि ये वाला जो कोण है इसको मैंने तीस डिग्री नाप लिया और अब मैं बोल रहा हूं कि नब्बे अंश से तीस कम कर दो तब ये कोण मिलेगा। तो अब देखिए कि अगर मैं किसकी बात कर रहा हूं, अब, अब देखिए यहां पर सी और हाँ, तो अब मैं किस त्रिभुज की बात कर रहा हूं, मैं यहां पर इस त्रिभुज की बात कर रहा हूं, ये वाला, यहां पर है तीस अंश और ये है मेरा बी, ये है सी और ये है ओ। हम पिछले ही देखिए इसी डायग्राम से बी, सी और ओ, मैंने इसी त्रिभुज को यहाँ पर उठा के रख दिया। अब देखिए इसके लिए ये वाला जो हिस्सा है, क्या ये वाला जो हिस्सा है ये है लंब और ये हो जाएगा आधार और कर्ण ये हो जाएगा। अब अगर मैं इसके लिए निकालूं साइन तीस अंश तो ये हो जाएगा लंब बटे कर्ण, या फिर ये हो जाएगा बी सी बटा ओ बी। कॉस तीस अंश निकालने के लिए मैं क्या करूंगा कि आधार है तो आधार बटा आधार बटा कर्ण, और ये हो जाएगा आधार, देखिए ये है ओ सी बटा ओ बी। अब हम पिछले ग्राफ को देखते हैं तो यहाँ पर जो ओ सी है, मतलब ये वाली जो लंबाई है, ये असल में ए बी के बराबर है। तो अगर मैं यहाँ लिखना चाहूँ तो मैं इसको ये भी लिख सकता हूँ कि ये ए बी बटा ओ बी है, और यहाँ पर ए बी बटा ओ बी क्या दिखाई दे रहा है, तो आप देखिए साइन सिक्सटी का मान हम लोगों ने ए बी बटा ओ बी लिखा हुआ है। तो यहाँ पर मैं क्या ये बोल सकता हूँ कि ये साइन साठ अंश है और यही कॉस तीस अंश भी है। तो इस तरीके से जब हम देखेंगे कि कॉस तीस और साइन साठ के बीच में एक विशेष संबंध हमको समझ में आया, और ये है कि साइन नाइन्टी माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा, या इसी तरीके से हम बोल सकते हैं कि कॉस नाइन्टी माइनस थीटा बराबर साइन थीटा। ये संबंध देखिए, ठीक है। और इसी तरीके से हम एक चीज बोल सकते हैं कि tan 90 माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा, या फिर कॉट 90 माइनस थीटा बराबर साइन थीटा। मैंने आप लोगों से पूछा था कि अगर दो ऐसे कोण, दो ऐसे कोण अल्फा और थीटा, ठीक है, जिनका योग किसके बराबर हो, 90 अंश का हो, तो ऐसे कोणों को हम पूरक कोण कहते हैं। और दो, ये जो पूरक कोण की कहानी है, तो यहाँ पर हम ये वाला जो रिलेशनशिप है वो लगा सकते हैं कि 90 धन 90 माइनस थीटा में कॉस थीटा में बदल जाता है, कॉस 90 माइनस थीटा में साइन में बदल जाता है। इसी प्रकार टेन बदलता है कॉट में और कॉट बदलता है, यहाँ पर आना चाहिए टेन, ठीक है। तो ये बदलाव होते हैं। अब यहाँ पर देखिए कि क्या ये बदलाव हर जगह होते हैं, क्या इस बदलाव का कोई दूसरा फर्क होता है। तो यहाँ हम लोग जो है क्या बोल सकते हैं, हम लोगों ने ये जो चतुर्थांश बनाए, ठीक है, यहाँ पहला, यहाँ दूसरा, यहाँ तीसरा और यहाँ हो गया चौथा, ठीक है। अंक अगर हम लोग जो है कोणों के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर शून्य से नब्बे, यहाँ नब्बे से एक सौ अस्सी, यहाँ एक सौ अस्सी से दो सौ सत्तर और यहाँ हो गया दो सौ सत्तर से तीन सौ साठ, ठीक है। यहाँ होता है ऑल, ऑल, यहाँ होता है साइन, यहाँ होता है ऑल स्टूडेंट टेक मतलब टेन, और यहाँ पर होता है कॉस। अब इसका मतलब क्या हुआ, तो साइन या फिर साइन के साथ साथ कॉसेक थीटा, यहाँ पे टेन मतलब टेन के साथ साथ कॉट थीटा, यहाँ कॉस, कॉस का मतलब कॉस के साथ साथ सेक थीटा। ये रिलेशनशिप मैंने कहाँ से निकाला, तो भाई हमको पता है साइन थीटा बराबर एक बटा कॉसेक थीटा, इसलिए यहाँ पर साइन लिया तो कॉस भी आ गया, तो कॉसेक भी आ गया। टेन थीटा बराबर एक बटा कॉट थीटा, तो जब मैंने टेन लिया तो कॉट भी आ गया यहाँ पर। उसी तरीके से कॉस थीटा बराबर एक बटा सेक थीटा, तो इसलिए जब मैंने कॉस लिया तो सेक भी आ गया। अब ये एक चीज समझने वाली बात है कि इस लाइन के दौरान ये बदलाव होते हैं। कौन से बदलाव होते हैं इस लाइन के दौरान? जो है ये बदलाव होते हैं कि साइन हमारा जो साइन है वो साइन थीटा जो है किसमें बदल जाता है, कॉस थीटा में, और कॉस बदलता है साइन में, ठीक है, और टेन बदलता है कॉट में, कॉट बदलता है टेन में, ठीक है, और सेक बदलता है कॉसेक में, और कॉसेक बदलता है सेक में। ये सारे बदलाव होते हैं। कहाँ होते हैं? या तो वो 90 माइनस थीटा में होगा, या तो फिर 90 प्लस थीटा में होगा, या तो फिर 270 माइनस थीटा में होगा, या फिर होगा 270 प्लस थीटा में, ठीक है। इसके अलावा ये बदलाव यहाँ नहीं होंगे, मतलब 180 माइनस थीटा या 180 प्लस थीटा में ये बदलाव नहीं होने वाले। अब क्या होगा कि अगर यहाँ कोई कोण है 90 माइनस थीटा वाला हिस्सा यहाँ आएगा, तो अगर यहाँ है तो सब के सब पॉजिटिव होंगे, साइन का कॉस, कॉस का साइन, टेन का कॉट, कॉट का टेन, इस तरीके से। लेकिन अगर मैंने 90 प्लस थीटा लिया तो साइन, क्योंकि यहाँ पर एस है, तो साइन का कॉस थीटा तो होगा, लेकिन कॉस का साइन नहीं होगा, कॉस का माइनस साइन थीटा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ सिर्फ साइन पॉजिटिव है। उसी तरीके से अगर मैंने लिया 270 ऋण थीटा, तो यहाँ पर टेन तो जो है पॉजिटिव होगा, टेन किसमें बदलेगा, कॉट में, तो टेन का कॉट और कॉट का टेन तो होगा, लेकिन यहाँ पर अगर मैंने कहा साइन 270 प्लस थीटा, तो बदलाव होगा क्योंकि 270 प्लस है, लेकिन ये माइनस कॉस थीटा हो जाएगा। क्यों? साइन से कॉस में जाता है, और क्योंकि यहाँ साइन है और ये तृतीय चतुर्थांश में आता है जहाँ सिर्फ टेन जो है धनात्मक है, इसलिए साइन से माइनस कॉस में आ गया। अब ये चीज़ें अगर आपको समझ में आई होंगी तो आप यहाँ देखिए, और इस जगह में यहाँ क्या देखते हैं कि साइन माइनस थीटा तो माइनस साइन थीटा हो जाता है। क्यों होता है? तो देखिए चतुर्थांश में भाई यहाँ साइन माइनस थीटा मतलब यहाँ होगा थीटा, ठीक है, साइन माइनस थीटा, और यहाँ क्या क्या पॉजिटिव हो सकता है, सिर्फ कॉस और सेक, तो क्योंकि वहां पर साइन है इसलिए जो है वो नेगेटिव होगा, और हमको क्या मिला, हमको मिला माइनस साइन थीटा। कॉस वहाँ चतुर्थांश में, चौथे चतुर्थांश में पॉजिटिव है इसलिए यहाँ पर धनात्मक है, ठीक है, और उसी में सेक भी धनात्मक है, बाकी सारे के सारे ऋणात्मक है। अब देखिए 90 माइनस थीटा में सारे के सारे धनात्मक है। ये कौन सा चतुर्थांश में आता है, ये द्वितीय चतुर्थांश में आता है जहां सिर्फ साइन जो है वो धनात्मक होता है। तो अगर मैंने देखा साइन साइन नब्बे प्लस थीटा, तो क्योंकि वो साइन से आ रहा है, मतलब हम इसके बारे में सोचेंगे, क्योंकि ये साइन से आ रहा है, क्योंकि ये साइन से आ रहा है तो कॉस धनात्मक है, क्योंकि ये सेक से आ रहा है इसलिए यहाँ पर सॉरी, क्योंकि ये कॉसेक से आ रहा है इसलिए यहाँ पर देखिए सेक धनात्मक है, लेकिन बाकी के सारे के सारे ये ऋणात्मक है। ठीक है, इसी तरीके से अगर 180 माइनस थीटा होता है तो 180 माइनस थीटा में क्या कोई बदलाव हो रहा है? तो देखिए साइन का साइन है, कॉस का कॉस है, टेन का टेन है, यहाँ पर कोई बदलाव नहीं हो रहा। लेकिन चिन्हों को देखिए कि अगर जो है कॉस से कॉस में ही जा रहा है, लेकिन यहाँ पर माइनस कॉस हो जा रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से जो है हम संबद्ध कोणों के बारे में भी जान गए हैं। इसके बाद में बहुत सारी और चीज़ें हैं जो आने वाले लेक्चर्स में आपको समझ में आएंगी। तब तक के लिए आप हमसे जुड़े रहिए, जो चीज़ें मैंने आपको सिखाई इन्हें याद करें, प्रैक्टिस करें और कोशिश करें कि जब भी इनकी ज़रूरत पड़े आपके दिमाग में फट से क्लिक कर जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे।